नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gk with Ravi Rajput sir YouTube channel पर। मैं Ravi Rajput आप सभी का स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल पर। उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे, आप सभी की सेहत अच्छी होगी, आप सबकी पढ़ाई जो है स्टडी अच्छे से चल रही होगी। तो बेटा आज जो हम लोग शुरू करने वाले हैं, जो आज अपना लेक्चर होगा भाई, वो होगा हरियाणा के प्राचीन हड़प्पा सभ्यता स्थल, ठीक है। और साथ में ही हम लोग पढ़ेंगे गणराज्य, और दूसरा जितने भी मतलब कि अभिलेख जो इम्पोर्टेंट है वो हम लोग हरियाणा के जो प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन बने हैं वो सारे के सारे मैं यहाँ पे करवाने वाला हूँ। तो आज हम लोग एक तो करेंगे बेटा हड़प्पा सभ्यता स्थल से संबंधित जितने भी पुराने क्वेश्चन अपने बनेंगे वो करने वाले हैं। दूसरा हम लोग पढ़ेंगे गणराज्य के बारे में, और तीसरा हम लोग जो है आपको बताएंगे किसके बारे प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन बनेंगे ना वो सारे के सारे मैं यहाँ पर करवाने वाला हूँ। जो जो भाई इस यूट्यूब चैनल पर नए आए हैं वो इस एक बार वीडियो को जो है वो शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको नया नया कंटेंट जो है वो डेली मिलता रहे, ठीक है। तो जितने भी भाई हैं वो सभी एक बार इस चैनल को जो है वो सब्सक्राइब कर लेना और इस चैनल को ज़रूर एक बार शेयर कर देना, क्योंकि आप सभी का सपोर्ट का हमको बड़ा ज़रूरत है, ठीक है। सही बात है बेटा, जब बच्चे ज़्यादा लाइव आएंगे, जब बच्चे थोड़े से ज़्यादा होंगे तो पढ़ाने में भी मज़ा आता है, ठीक है। तो आप सबको भी ये काम करना है। चलो भाई आज का जो टॉपिक है अपना वो शुरू करता हूँ मैं। कौन सा हो जाएगा बेटा आज का जो टॉपिक रहेगा अपना, प्राचीन हड़प्पा सभ्यता स्थल, ठीक है। हरियाणा के प्राचीन स्थल में हेडिंग बना देता हूँ, है ना, ये सही रहेगा, हरियाणा के प्राचीन स्थल। तो ये अपना हेडिंग रहने वाला है। तो सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं उठा करके भाई, पहला क्वेश्चन क्या था। देखो भाई, उसने पूछा हड़प्पा सभ्यता की खोज किसके द्वारा की गई थी। भाई तुम सबको पता है भाई हड़प्पा सभ्यता की जो खोज है ना, तो वो लगभग 1921 के अंदर किसने की थी बेटा, दयाराम साहनी ने, है ना, दयाराम साहनी। तो हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है वो किसके द्वारा की गई थी बेटा, 1921 के अंदर, ठीक है ना। ये मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता। तो हड़प्पा सभ्यता के बारे में याद रखना, इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी, 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा। अच्छा, वो कई बार नदी का नाम भी पूछ लेते हैं, किस नदी के किनारे बसा था, तो रावी नदी के किनारे, ठीक है। क्या हो जाएगा, रावी नदी के किनारे जो है 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा जो है इसकी खोज की गई थी, ठीक है। तो ये चीज तुमको पता होना चाहिए। सेकंड क्वेश्चन देखो भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरियाणा में मोहनजोदड़ो, जो मोहनजोदड़ो नाम की जगह है बेटा, ये इसका क्वेश्चन गलत है, ये प्रैक्टिस सेट में क्वेश्चन गलत है भाई आपका ये, ठीक है, इसको ठीक करना। हाँ, क्वेश्चन इसको ऐसा कर लो कि राखाल दास बनर्जी ने मोहनजोदड़ो की खोज कब की थी, ठीक है। अब इससे ना दो बातें पता चल जाएगी। एक बात तो पता चल गई भी राखल दास बनर्जी है ना, राखल दास बनर्जी। अब राखल दास बनर्जी ने क्या किया मेरे भाई, इन्होंने जो है आपकी अब राखल दास बनर्जी ने बेटा किसकी खोज की थी और कब की, इस तरह के क्वेश्चन पूछ लेगा। जैसे मान लो इसने पूछा कि मोहनजोदड़ो की खोज किसने की, पहला क्वेश्चन राखल दास बनर्जी ने कर दी। अच्छा, मोहनजोदड़ो की जो है खोज राखल दास बनर्जी ने की कब, तब हम बता सकते हैं कि कब की, 1922 में, है ना, 19 से 22 में जो है की थी। कब की मेरे भाई? 1922 में की थी। अच्छा, बाय चांस वो पूछ ले भाई ये मोहनजोदड़ो जो हड़प्पा सभ्यता का प्राचीन स्थल है, ये जो है बेटा किस नदी के किनारे है, तो हम सब जानते हैं कि भाई ये कौन सी नदी के किनारे हो जाएगा, सिंधु नदी के किनारे, ठीक है ना। किसके किनारे हो जाएगा? सिंधु नदी के किनारे हो जाएगा, ठीक है, ये बात तुमको याद रखनी है। अच्छा, उसके बाद में देखो, अब सिंधु नदी के किनारे तो है। अच्छा, मोहनजोदड़ो ना फेमस है किस वजह से, क्योंकि मृतकों का टीला बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं बेटा? मृतकों का टीला। तो मृतकों का टीला के नाम से कौन प्रसिद्ध है बेटा, याद रखना, ये हो जाएगा मोहनजोदड़ो। और मोहनजोदड़ो की जो खोज है वो 1922 में राखल दास बनर्जी ने की थी, और ये 1922 में की ना खोज, ये किस नदी के किनारे है बेटा? सिंधु नदी के किनारे जो है ये स्थित होगा, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, उसने पूछा कि सीसवाल नामक प्राचीन स्थल हरियाणा में कहां पर है, ठीक है ना भाई। क्या बोला, जो आपका सीसवाल नामक जो प्राचीन स्थल है ना, ये हरियाणा में कहां पर है, सीसवाल। अच्छा, सीसवाल जो है ना मेरे भाई, तो इसके बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। सीसवाल भाई, सीसवाल की जो खोज की थी 1968 में की थी, किसने? डॉक्टर सूरजभान ने। किसने की मेरे भाई? डॉक्टर सूरजभान ने जो है इसकी खोज की थी, सूरजभान। किसने की मेरे भाई? सूरजभान ने। डॉक्टर सूरजभान ने उन्नीस सौ अड़सठ में सीसवाल की खोज की। और ये सीसवाल जो है वो कहाँ पर है आपके? हिसार में पड़ता है ना। सीसवाल कहाँ पड़ेगा? हिसार में पड़ेगा। और ये सीसवाल ज्यादा प्रसिद्ध किस लिए है? प्राचीन शिव मंदिर के लिए। किस लिए बेटा फेमस है? प्राचीन शिव मंदिर है यहाँ पर जो बड़ा प्रसिद्ध है, ठीक है ना, प्राचीन शिव मंदिर है यहाँ पर, ठीक है, सीसवाल। अच्छा, ये कहाँ रहेगा आपका? हिसार में प्रेजेंट रहेगा। खोज किसने की? सूरजभान ने की। कब की? उन्नीस सौ अड़सठ में की थी। अच्छा, यहाँ पर ना एक क्वेश्चन और भी बन जाएगा कि यहाँ पर जो है ना कौन से लोग रहते थे बेटा? निग्रो ऑस्ट्रेलियन लोग रहते थे। कौन? निग्रो ऑस्ट्रेलियन। तो निग्रो ऑस्ट्रेलियन लोग कहाँ रहते थे मेरे भाई? ये सीसवाल में रहते थे भाई। किससे संबंधित है? सीसवाल से संबंधित। कौन सी जाति बेटा? निग्रो ऑस्ट्रेलियन जाति जो है इससे संबंधित हो जाएगी, ठीक है ना। अच्छा, इसने एक क्वेश्चन और भी पूछ लेगा, तांबे के औजार कहाँ से मिले थे बेटा? एक बात याद रखना, तांबे के औजार जो है ना वो कम मात्रा में, यानी कि कम संख्या में, तो कम संख्या में तांबे के औजार, तो कम संख्या में तांबे के औजार जो मिले हैं मेरे भाई वो कहाँ से मिले हैं? तो याद रखना ये मिले हैं आपके सीसवाल से, ठीक है ना। कहाँ से मिले मेरे भाई? सीसवाल जो है इसका आंसर सही हो जाएगा। अच्छा, हमने पढ़ा कि राखाल दास बनर्जी के द्वारा जो है किस स्थान की खोज की गई? मोहनजोदड़ो की। कब की गई? 1922 में। हड़प्पा सभ्यता स्थल 1921 में किसने किया बेटा? दयाराम साहनी ने, रावी नदी के किनारे, ठीक है ना। अब प्राचीन शीशवाल जो है आपका, याद रखना यहाँ पर प्राचीन शिव मंदिर है जिसकी वजह से ये प्रसिद्ध है, ठीक है। और शीशवाल जो है बेटा कहाँ पड़ेगा आपका? हिसार में पड़ेगा। और उन्नीस सौ अड़सठ में डॉक्टर सूरज भान ने इसके खोज किया था और यहाँ से निग्रो ऑस्ट्रेलियन जाति के लोग रहते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो बेटा, अभी अगला क्वेश्चन है ये है कि बनावली नाम का प्राचीन सभ्यता स्थल हरियाणा के किस जिले में है और इसकी खोज किसने की थी? देखो भाई, अब प्राचीन स्थल कौन सा पूछा बेटा इसने? बनावली के बारे में पूछा कि हरियाणा के किस जिले में है। तो प्राचीन स्थल है मेरे भाई कौन सा? अच्छा मैं सीधा लिख देता हूं यहाँ पे बनावली, ठीक है। तो यहाँ पर रहेगा आपका बनावली। तो बनावली है जो ना मेरे भाई, याद रखना ये पड़ता है फतेहाबाद में। कहाँ पड़ेगा मेरे भाई? बनावली जो पड़ेगा वो फतेहाबाद में पड़ेगा। और इसकी खोज किसने की थी? आर एस बिष्ट ने की थी, है ना। इसकी खोज किसने की मेरे भाई? आर एस बिष्ट ने इसकी खोज की थी। और ये कब की बात है? उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर की बात है। अब ये ना बनावली थोड़ा सा प्रसिद्ध है, ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन बनता ही बनता है भाई। बनावली जो है आपका ये कहाँ रहेगा? फतेहाबाद में। आर एस बिष्ट ने इसकी खोज की कब? उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर के बीच में, ठीक है। अच्छा, बनावली ना कंफ्यूजन था, हिसार आएगा या फतेहाबाद आएगा? मेरे भाई याद रखना ये फतेहाबाद का हिस्सा है, ना कि हिसार का, ठीक है। चलो अभी देखो, इसने पूछ रखा है कि मिट्टी का हल जो और अग्नि वेदिका जो है बेटा यहाँ ये कहाँ से मिले हैं, ठीक है। तो ये से अगर पूछा जाए जैसे, अच्छा पहली बात तो देखो ये बनावली जो था आपका रंगोई नदी के किनारे था। कौन सी था बेटा? रंगोई नदी के किनारे बसा था, रंगोई नदी के किनारे, ठीक है। अच्छा उसने पूछा अभी कि जो है मिट्टी के हल जो भाले का अग्रभाग है ना, भाले का अग्रभाग, मिट्टी के जो और अग्निवेदिका, ठीक है, अग्निवेदिका, भाले का अग्रभाग, मिट्टी के हल जो और पहियों के निशान। अच्छा बैलगाड़ी के पहियों के निशान, बैलगाड़ी के पहियों के निशान, ठीक है। तो ये सब के सब कहाँ से मिले मेरे भाई, याद रखना ये सब के सब जो है आपके आपके बनावली से मिले, ठीक है ना। ये कहाँ से मिले मेरे भाई, ये सब के सब बनावली से मिले। मिट्टी का हल, जो के साक्ष्य, भाले का अग्रभाग, अग्निवेदिका, ठीक है ना, बैलगाड़ी के पहियों के निशान, सब के सब कहाँ से मिले मेरे भाई, तो ये हो जाएगा आपका बनावली से। अच्छा, उसके बाद में देखो इसने एक और पूछ रखा है कि मातृ देवी की मूर्तियां कहाँ से मिली है, मातृ देवी की मूर्तियां, ठीक है। और यहां से ना दो चीजें और कर लेना बेटा, ये हो जाएगा, एक तो हो जाएगा मातृ देवी की मूर्तियां, अच्छा इसके साथ में एक बनेगा विचित्र प्रकार की मुद्रा। क्या मिलेगी बेटा, विचित्र प्रकार की मुद्रा। विचित्र प्रकार की मुद्रा कैसे हुई, क्योंकि बेटा इसके अंदर ना एक चित्र है, वो चित्र के अंदर ना जो जो उसने दिखा रखा है बेटा क्या कि अब ना विचित्र प्रकार की मुद्रा मिली है ना, इसके अंदर से बेटा आपका क्वेश्चन बन जाएगा कि विचित्र प्रकार की मुद्रा जो है ये मिली कहाँ से, बनावली से, ठीक है। इसके अंदर बेटा क्या है कि धड़ जो दिखा रखा है वो किसका, घोड़े का दिखा रखा है ना, जो धड़ दिखा रखा है बेटा वो घोड़े का दिखा रखा है, और जो मुख दिखा रखा है मेरे भाई, जो मुख दिखा रखा है वो सिंह दिखा रखा है, ठीक है। कुछ इस तरीके का जो है विचित्र प्रकार की जो है यहाँ से मुद्रा प्राप्त हुई है, ठीक है, तो याद रखना। अच्छा, इसने ना एक चीज और भी दे रखा है कि इस विचित्र प्रकार की मुद्रा में क्या मिला बेटा, भाई इसमें जो है ना सींग किस प्रकार के हैं, तो बेटा यहाँ से जो सींग मिले हैं ना सींग, तो याद रखना सींग जो है वो बैल के तरह के मिले। किसके तरह के, सींग जो है बैल के तरह के। तो ये मुद्रा वहां से मिली है विचित्र प्रकार के, कहां से, बनावली से। इसकी खोज किसने की मेरे भाई, आर एस बिष्ट ने। अच्छा, इसकी खोज की कब थी, उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर के बीच में आर एस बिष्ट ने इसकी खोज की थी, ठीक है। अच्छा, एक बार जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट ले लो अगर लेना हो तो, ये लो भाई, हो गया। चलो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अभी आगे आगे पूछा कुरनाल नाम की जो जगह है वो हरियाणा में कहां पर है। कुरनाल नाम की जगह बेटा ये भी फतेहाबाद के अंदर पड़ती है, ठीक है ना, कुरनाल। अब देखो यहां पे लिख देता हूं मैं कुरनाल, तो ये भी कहां पड़ेगी मेरे भाई, फतेहाबाद में पड़ेगी। कहां पड़ेगी, फतेहाबाद में पड़ेगी, ठीक है ना। कुरनाल नाम की जगह क्या पड़ेगी बेटा, फतेहाबाद के अंदर पड़ती है। अच्छा क्वेश्चन क्या था, इसने पूछा था कुरनाल नाम की जगह हरियाणा में कहां पर पड़ेगी, तो ये भी बेटा कहां पड़ेगी, कुरनाल नाम की जगह फतेहाबाद के अंदर पड़ेगी। अच्छा इसकी खोज किसने की, उन्नीस सौ छियासी में दो दो लोगों ने की थी। किसने की थी, एक तो आएगा बेटा जे एस खत्री, कौन थे, जे एस खत्री, और एक थे बेटा एम एच आर्य।
ठीक है। तो एम एच आचार्य और जे एस खत्री दोनों ने मिलकर क्या किया था, इसकी खोज उन्नीस सौ छियासी में की थी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में देखो अब उसने पूछा कि दो हज़ार बीस में कुरनाल से कौन सी चीज मिली थी। अच्छा, ये ना आर्य कर लेना बेटा इसको, ठीक है, आर्य, ये हो जाएगा आपका क्या चीज, आर्य। देखो एम एच आर्य और जे एस खत्री दोनों ने इसका खोज किया था उन्नीस सौ छियासी में। अच्छा, इसने क्वेश्चन क्या पूछा, अच्छा पहली बात याद रखना, ये सरस्वती नदी के किनारे बसा था, सरस्वती नदी के किनारे, ठीक है। सरस्वती नदी के किनारे वाला स्थल कौन सा था आपका, फतेहाबाद बना, सॉरी कुरनाल। अच्छा, यहां से क्या क्या मिला देखो भाई, यहां से मिला है चपटी कुल्हाड़ी, मछली पकड़ने के कांटे। क्या क्या मिला बेटा, चपटी कुल्हाड़ी मिली है, मछली पकड़ने का कांटा मिला है और कुछ सिक्के मिले हैं। अच्छा, दो हज़ार बीस के अनुसार यहाँ क्या मिला है, दो हज़ार बीस के अनुसार यहाँ पर मिला है बेटा, दो हज़ार बीस में यहाँ पर राजा का मुकुट मिला है। क्या मिला है बेटा, दो हज़ार बीस में यहाँ पर राजा का मुकुट मिला है। क्या मिला मेरे भाई, राजा का मुकुट, ठीक है। तो ये कर लेना भाई। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई अभी आगे उसने पूछा राखीगढ़ी नाम का जो प्राचीन स्थल है ये कहाँ पर है। और भाई हरियाणा के अंदर सबसे बड़ा हड़प्पा सभ्यता स्थल, ये देखो दो क्वेश्चन लगातार दे रखे हैं, हरियाणा का सबसे बड़ा हड़प्पा सभ्यता स्थल दिया है और दूसरा क्वेश्चन है भाई राखीगढ़ी जो है वो हरियाणा के किस जिले का हिस्सा है, ठीक है। अच्छा, इसके बारे में और भी कोई भी क्वेश्चन है क्या, चलो देखो भाई अब राखीगढ़ी के बारे में पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। अब राखीगढ़ी, तो राखीगढ़ी तुम सबको पता है कि ये कहाँ रहेगा, राखीगढ़ी जो है आपका ये रहेगा हिसार के अंदर, ठीक है ना। कहाँ रहेगा मेरे भाई, हिसार में। और सबसे बड़ा हड़प्पा सभ्यता स्थल है। कौन सा बेटा, सबसे बड़ा हड़प्पा सभ्यता स्थल है, ठीक है ना। क्या हो जाएगा भाई, राखीगढ़ी जो है ना, याद रखना ये इसकी खोज उन्नीस सौ सतानवे में किसने की थी, अमरेंद्र नाथ ने, है ना। किसने की बेटा, अमरेंद्र नाथ ने, अमरेंद्र नाथ घोष। किसने की थी बेटा इनकी खोज, उन्नीस सौ सतानवे में अमरेंद्र नाथ घोष ने इसकी स्थापना की थी, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में देखो इसने पूछ रखा है कि हरियाणा का सबसे बड़ा हड़प्पा सभ्यता स्थल कौन सा, मैंने आपको अभी भी बताया कौन सा हो जाएगा, राखीगढ़ी हो जाएगा, ठीक है। यहां से क्या क्या मिला देखना बेटा, यहां से गेहूं व जौ के साक्ष्य मिले, ठीक है, गेहूं व जौ के साक्ष्य मिले हैं, कुछ मोहरें मिली हैं, ठीक है, क्या मिला बेटा? गेहूं व जो के साक्ष्य कुछ मोहरे मिले हैं। इसके अलावा उसने पूछा कि विचित्र सॉरी चित्रित मृत भांड, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, दो बार पूछा जा चुका है। चित्रित मृत भांड कहने का मतलब है जो मिट्टी के बर्तन थे ना उनके ऊपर कलाकारी की होती थी ना। मृत भांड, मृत भांड का मतलब क्या है बेटा? मिट्टी के बर्तन। यहाँ पे लिख देता हूं मैं, क्या चीज होगा? मिट्टी के बर्तन। ठीक है, तो चित्रित मृत भांड बेटा कहाँ से मिले हैं? ये भी आपकी राखीगढ़ी से मिले हैं, जिसकी खोज अमरिंदर नाथ ने की थी उन्नीस सौ सत्तानवे में। और राखीगढ़ी है बेटा आपका हिसार का सबसे बड़ा हड़प्पा सभ्यता स्थल है। और यहाँ पर क्या बनेगा? राखीगढ़ी म्यूजियम बनाया जा रहा है। कौन सा बेटा? राखीगढ़ी म्यूजियम। तो राखीगढ़ी म्यूजियम के बारे में पढ़ लेना बेटा, ये भी कहाँ बन रहा है आपका? हिसार के अंदर ही बन रहा है, ठीक है ना, राखीगढ़ी के अंदर। तो राखीगढ़ी म्यूजियम भी कहाँ हो जाएगा आपका? हिसार। अच्छा, राखीगढ़ी के बारे में तुमको इतनी चीजें पता चल जाती हैं, हमें राखीगढ़ी का खोज किसने किया, कब किया, क्या मिला, और हरियाणा के अंदर ना सबसे बड़ा सब जो हड़प्पा सभ्यता स्थल भी कौन सा आपका? राखीगढ़ी हो जाएगा, ठीक है। कुरनाल किसका हिस्सा है बेटा? फतेहाबाद का। तो ये दोनों तुझे तुमको यहाँ से पता चल जाती है, कर लोगे ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन है, हाँ अगला क्वेश्चन है भाई, भगवानपुर नाम का प्राचीन हड़प्पा सभ्यता स्थल कहाँ पर स्थित है, ठीक है, और इसकी खोज किसके द्वारा की गई थी, ठीक है। तो ये पूछा गया भाई क्वेश्चन। इसके अंदर ना भाई दो क्वेश्चन, दो आपका बनेगा चीजें देखना। अब इसमें बच्चे कई बार गड़बड़ करते हैं कि उनको समझ में नहीं आता कि आंसर क्या करना, देखना। अब भगवानपुर नाम की जो जगह है ना बेटा, कहाँ रहेगी? हम सब ने पढ़ा है कि ये रहेगी कुरुक्षेत्र के अंदर। कहाँ रहेगी बेटा? कुरुक्षेत्र के अंदर। अब बात सुनना जो है भाई, इसका खोज किसके द्वारा किया गया? इसका खोज किया था भाई, किसने किया था इसका खोज? इसका खोज किसने किया था तुमसे पूछ रहा हूं मैं। अच्छा एक बात सुना, इसका खोज अलग इंसान ने किया था, लेकिन इसका उत्खनन अलग इंसान ने किया। उत्खनन कहने का मतलब है कि छानबीन, ठीक है ना, तो ये अलग नहीं की थी। किसके द्वारा इसकी खोज हुई? अच्छा भगवानपुर जो है ना, याद रखना ये कौन सा हिस्सा रहेगा बेटा आपका? कुरुक्षेत्र के अंदर पड़ेगा। कहाँ पड़ेगा ये? कुरुक्षेत्र के अंदर पड़ेगा। अच्छा क्वेश्चन क्या था हमारा कि भगवानपुर निम्नलिखित में से किस जिले के अंतर्गत आता है, तो ये आपसे पूछा गया। अच्छा इसकी खोज किसने की थी मेरे भाई, याद रखना, तो इसकी खोज की थी आर एस बिष्ट ने। किसने की थी बेटा? आर एस बिष्ट ने। और जब भी उत्खनन का नाम आए ना बेटा, याद रखना ये उत्खनन किया था जेपी जोशी ने। किसने किया था? जेपी जोशी ने। अच्छा भगवानपुर से क्या मिला बेटा? विचित्र प्रकार के, सॉरी यहां से मिला बेटा चूड़ियां। क्या से मिली बेटा? यहां से मिली है चूड़ियां, ठीक है ना। हरियाणा में चूड़ियां कहां से मिली है? भगवानपुर कुरुक्षेत्र से मिली है। और भारत में चूड़ियां कहां से मिली बेटा? भारत की बात करें तो भारत में जो चूड़ियां हैं बेटा वो कहां से मिली थी? कालीबंगा से मिली थी, है ना। तुम सब जानते हो, आपने पढ़ा भी होगा, कालीबंगा कहाँ से मिली थी? कालीबंगा से मिली थी, ठीक है।
तो भगवानपुर से क्या क्या मिला बेटा? यहाँ से चूड़ियां मिली है, ठीक है। अच्छा, और दूसरा भाई मृत भांड भी कहाँ से मिले हैं? यानी कि मृत भांड भी यहीं से मिले, ठीक है ना। चूड़ियां और मृत भांड दोनों चीजें मिली है। मृत भांड तो ये कहाँ से मिले मेरे भाई? याद रखना, ये कहाँ से मिले आपके? भगवानपुर से मिले, ठीक है। और भारत में चूड़ियां जो कहाँ से मिली? कालीबंगा से। हरियाणा में चूड़ियां कहाँ से मिली है? भगवानपुर से। दोनों बातें याद रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन जो है हमारा वो ये रहेगा कि दौलतपुर नाम का सभ्यता स्थल कहाँ से संबंधित है, ठीक है। दौलतपुर, अब दौलतपुर भी जो है ना मेरे भाई इसी का हिस्सा है, दौलतपुर, दौलतपुर। अब दौलतपुर जो है ना बेटा ये भी कहाँ रहेगा? कुरुक्षेत्र के अंदर प्रेजेंट है। अब दौलतपुर भी कुरुक्षेत्र के अंदर रहेगा, ठीक है। और दौलतपुर से क्या क्या मिला मेरे भाई? यहां से मिट्टी की मोहरें और विचित्र प्रकार की ईंटें, और क्या मिला बेटा? विचित्र प्रकार की ईंटें, विचित्र प्रकार की ईंटें। तो ये कहाँ से मिली है मेरे भाई? याद रखना, ये मिली है आपके दौलतपुर। और दौलतपुर नाम का जो सभ्यता स्थल है ये कहाँ रहेगा आपका? कुरुक्षेत्र में, ठीक है। अच्छा, इसने पूछा है कब्रिस्तान, ठीक है, लकड़ी की चार मोहरें, नरकंकाल और आभूषण कहाँ से मिले हैं, ठीक है। <clears throat> देखना, आपने एक नाम सुना होगा दक्षखेड़ा। दक्षखेड़ा बेटा ये प्राचीन जो है स्थल है, ये पड़ेगा रोहतक के अंदर। कहाँ पड़ेगा बेटा? रोहतक के अंदर पड़ेगा। और इसकी खोज किसने की थी बेटा? विवेक डांगी ने खोज की थी। किसने की थी? विवेक डांगी ने इसकी खोज की थी। और यहां से क्या मिला है? लकड़ी की चार मोहरें, आभूषण, क्या क्या मिला बेटा? लकड़ी की चार मोहरें मिली हैं, आभूषण मिला। अच्छा, दक्षखेड़ा या फरमाना भी बोलते थे इसको, ठीक है। क्या बोलते थे? फरमाना। दोनों में से कोई नाम आ जाए तो देख लेना, फरमाना या दक्षखेड़ा कहाँ रहेगा आपका? रोहतक में। खोज किसने की थी? विवेक डांगी के द्वारा, ठीक है। अच्छा, अब इसमें ना एक चीज और भी है, इसमें फरमाना नाम दे रखा है, ठीक है। वैसे एक्चुअल में है क्या? दक्षखेड़ा। तो तुम दोनों कंफ्यूज नहीं हो ना दोनों के अंदर, ठीक है, इसको ध्यान से देख लेना। अच्छा, इसने पूछा नरकंकाल, ठीक है, नरकंकाल भी कहां से मिला? यहीं से मिला है, नरकंकाल और कब्रिस्तान, है ना, नरकंकाल और कब्रिस्तान। तो ये कहां से मिले बेटा? दक्षखेड़ा, यानी कि जो रोहतक के अंदर पड़ेगा वहीं से मिले, ठीक है। तो इसको कर लेना मेरे भाई, ये क्वेश्चन पूछ लेगा तुमसे, दक्षखेड़ा नाम की जगह कहाँ है, भगवानपुर कहाँ से संबंधित है, दौलतपुर कहाँ पर है, विचित्र प्रकार की ईंटें कहाँ से मिली है। विचित्र प्रकार की ईंटें कहने का मतलब बेटा देखो, वैसे ईंट तो कैसी होती है, ऐसे लेकिन यहाँ पर कुछ अजीब तरीके की ईंटें मिली, कुछ इस तरीके की, कुछ जैसे ऐसे मिली है, तो बहुत अजीब अजीब प्रकार के यहाँ पर जो है वो ईंटें मिली थी, इसीलिए विचित्र प्रकार की ईंटें नाम दिया गया था, ठीक है। अच्छा, अगला क्वेश्चन है कि कुषाणकालीन सोने के सिक्के हरियाणा में कहाँ से मिले हैं? तो आपको पता है कुषाणकालीन सोने के सिक्के, आपने एक नाम सुना होगा मीताथल वाला, है ना, मीताथल। अब मीताथल जो रहेगा बेटा कहाँ पर है ये? मीताथल पड़ेगा आपका भिवानी के अंदर, है ना। और यहाँ पर कुषाणकालीन सोने के सिक्के मिले, क्या मिले बेटा? कुषाणकालीन सोने के सिक्के। तो कुषाणकालीन सोने के सिक्के की अगर बात की जाए तो याद रखना ये कहाँ से मिले मेरे भाई? मीताथल से। अच्छा, अग्रोहा पड़ेगा आपका, अग्रोहा कहाँ रहेगा? हिसार, है ना। तो अग्रोहा हिसार से क्या मिला बेटा याद रखना भाई, संगीतमय ईंट, संगीतमय अक्षरों से अंकित ईंट। तो संगीतमय अक्षरों से अंकित ईंट कहां से मिली है? अग्रोहा से मिली है, ठीक है। बोल रहा एक आएगा मुगल कालीन शिव प्रतिमा, मुगल कालीन शिव की मूर्ति, तो ये भी कहां से मिली है? ये भी हिसार से मिली है, ठीक है। एक आएगा मौर्यकालीन सूर्यदेव की मूर्ति, मौर्यकालीन सूर्यदेव की मूर्ति, तो ये भी कहां से मिली है? ये सारे के सारी चीजें बेटा हिसार से मिली, ठीक है ना। तो याद रखना संगीतमय अक्षरों से अंकित ईंट कहां से मिली है, मुगल कालीन शिव की मूर्ति कहां से मिली है, मौर्यकालीन सूर्यदेव की मूर्ति कहां से मिली है, ये बातें आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। अच्छा, हर्षवर्धन, राजा हर्षवर्धन के सिक्के कहां से मिले? तो राजा हर्षवर्धन के जो सिक्के हैं ना बेटा, याद रखना वो कहां से मिले थे? अच्छा याद रखना ये सोनीपत से मिले। कहां से मिले? सोनीपत से। और स्वर्ण मुद्राएं पूछे तो सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं बेटा, क्या? सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं, तो सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं की बात की जाए तो आपका आंसर होगा थानेसर कुरुक्षेत्र, ठीक है, थानेसर कुरुक्षेत्र के अंदर। और वैसे इसकी जो है हर्षवर्धन के सोने के सिक्के कहाँ से मिले बेटा? सोने के सिक्के, तो याद रखना ये सोने के जो सिक्के मिले हैं वो सोनीपत से मिले। सर्वाधिक सोने के सिक्के या स्वर्ण मुद्राएं कहाँ से मिली है? वो थानेसर कुरुक्षेत्र आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन है मृत भांड पकाने के लिए दो भट्टियां हरियाणा में कहां से मिली हैं? मृत भांड पकाने के लिए, अच्छा देखो गिरावड़ नाम की जगह सुनी है क्या आप लोगों ने? गिरावड़, गिरावड़ जो रहेगा बेटा रोहतक का हिस्सा, कहाँ रहेगा? गिरावड़ जो है बेटा वो रोहतक में रहेगा। और यहाँ से क्या मिलेगा? मृत भांड पकाने के दो भट्टियां मिली, ठीक है ना। मृत भांड पकाने की दो भट्टियां कहाँ से मिली है मेरे भाई, याद रखना ये दोनों भट्टियां जो है वो कहाँ से मिली है आपके गिरावड़ नाम की जगह से, जो कहाँ रहेगा, रोहतक के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है ना। तो ये हो जाएंगे बेटा आपके प्राचीन स्थल हरियाणा के, जहां से वो अक्सर क्वेश्चन पूछता है घुमा करके, ठीक है ना। तो तुमको मैंने प्राचीन स्थल के नाम यहाँ पर बता दिए हैं, तो आप लोग इनको ध्यान से पढ़ लेना, ठीक है। चलो भाई थोड़ा सा अब आगे चलते हैं। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो है ना आपका वो संबंधित है बेटा किससे, गणराज्यों से, ठीक है। अच्छा अब ये पूछेगा कि हरियाणा में कितने गणराज्य हैं, तो बेटा गणराज्य जो है ना बेटा आपको चार गणराज्य मेन याद करने हैं, ठीक है ना, चार गणराज्य। अच्छा उनकी राजधानी बहुत बार पूछता है, जैसे मान लो सबसे पहले मैंने लिखा कुणीद गणराज्य, कुणीद गणराज्य, तो बेटा इनकी राजधानी वो अक्सर पूछता आपसे, भाई इनका जो कैपिटल है वो कौन सा, तो राजधानी, तो कुणीद की क्या हो जाएगी बेटा, अंबाला, है ना, क्या हो जाएगी, अंबाला। अगर गणराज्य, अगर गणराज्य, तो अगर गणराज्य की जो है आपकी क्या हो जाएगी, अग्रोहा। और अग्रोहा तुम सबको पता है कहाँ पड़ेगा आपका, हिसार में। और तीसरा हो जाएगा बेटा अर्जुना नयन, अर्जुना नयन गणराज्य, तो भाई ये कहाँ रहेगा, तो ये रहेगा भाई आपके महेंद्रगढ़ में। कौन सा रहेगा बेटा, महेंद्रगढ़ में अर्जुना नयन, ठीक है। अच्छा उसके बाद में भिवानी के प्रकृतनाग में कौन सा भाई, प्रकृतनाग, प्रकृतनाग इसका नाम है नौरंगाबाद। क्या नाम बेटा, नौरंगाबाद, ठीक है। और ये किसका हिस्सा है, भिवानी। तो मुझे बता दो प्रकृतनाग में किस गणराज्य की राजधानी थी, कुणीद की हो गई, अगर की हो गई, अर्जुनानयन की रह गई, अर्जुनानयन की भी हो चुकी है बेटा। चौथा जो आपका गणराज्य है जिसकी राजधानी भिवानी थी, ठीक है, प्रकृतनाग नाम की जगह, ठीक है। तो यहां से किसका हो जाएगा बेटा, योध्या गणराज्य की, किसकी थी, योध्या गणराज्य, ठीक है। तो योध्या गणराज्य की राजधानी किसको कहा गया बेटा, याद रखना प्रकृतनाग को, ठीक है। कुणीद की अंबाला, अगर की अग्रोहा, अर्जुनानंद की महेंद्रगढ़, योध्या की क्या हो जाएगी आपकी प्रकृतनाग, ठीक है। तो ये चीज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन है कि योध्या और कुणीद गणराज्य ने मिलकर किसको पराजित किया था। अब योध्या और कुणीद गणराज्य ने मिलकर, योध्या और कुणीद गणराज्य ने मिलकर कुषाणों को पराजित किया। किसको पराजित किया बेटा, कुषाणों को। ये क्वेश्चन तुम्हारा आ चुका है कांस्टेबल एग्जाम में, कुषाणों को पराजित किया था।
किसे पराजित किया भाई? कुषाणों सॉरी योद्धा और कुणिंद ने दोनों ने मिलकर किसको पराजित किया था? कुषाणों को पराजित किया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, उसने पूछा है कि गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया जाने वाला ज्ञान क्या कहलाता है? गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया जाने वाला ज्ञान, प्राप्त किया जाने वाला ज्ञान उपनिषद कहलाता है बेटा। क्या कहलाएगा? उपनिषद, ठीक है ना। तो उपनिषद किसको बोलते थे बेटा? जो गुरु के समीप बैठकर प्राप्त किया गया ज्ञान है वो उपनिषद कहलाता था, ठीक है ना। अच्छा, एक बात याद रखना हमेशा कि जिससे आप सीखते हो ना मेरे भाई, जिससे आप कुछ ना कुछ सीखते हो उससे उसको जिंदगी में कभी भी मत भूलना, ठीक है। और उनका कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। जिनसे बेशक आप एक बात सीखे हो या फिर आपकी लाइफ चेंज हुई है उनसे, या आपको जॉब मिली है, वैसे कुछ भी हो, जिनसे आपको अगर सीखने को मिल जाए ना तो उसको भूलना नहीं चाहिए। और दूसरी बात बेटा, आपको एक बात याद रखनी है कि उनका जिंदगी में कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए। अगर लाइफ में आप उनके साथ में मिसबिहेव करते हो तो लाइफ तुम्हारे साथ मिसबिहेव करेगी, ये तय है मेरे भाई। तो जी गुरु है या माता पिता है या फिर कोई भी अन्य है जिससे आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो उनका कभी भी अपमान नहीं करना चाहिए, ठीक है ना। ये बात तुमको याद रहनी चाहिए। तो बेटा ये क्या थे आपके गणराज्य थे जिनसे राजधानी पूछता है, और ये क्वेश्चन जो है बेटा आपका क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, कांस्टेबल एग्जाम में पूछा गया था। योद्धा और कुणिंद गणराज्य ने मिलकर किसको हराया था मेरे भाई? कुषाणों को हराया था, ठीक है। अच्छा नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला पूछा है कि कपाल मोचन नाम का अभिलेख कहां से मिला है? कपाल मोचन गुरुद्वारा भी वहीं पर है और कपाल मोचन अभिलेख भी मिला है। तो बेटा ये कौन सा हो जाएगा? यमुना नगर, है ना। कपाल मोचन अभिलेख है, कहां से मिला मेरे भाई? तो कपाल मोचन जो अभिलेख है ये मिला है आपके यमुना नगर से। कहां से मिला है? यमुना नगर से, ठीक है ना। तो कपाल मोचन अभिलेख कहां से मिला मेरे भाई? यमुना नगर से मिला, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा है कि बारह खड़ी की लिखाई वाला अभिलेख कहां से मिला है? बारह खड़ी की लिखाई वाला जो अभिलेख है वो कहां से मिला है? तो सुनना भाई, बारह खड़ी लिखाई वाला अभिलेख तो ये कहां से मिला मेरे भाई? तो ये शुद्ध नाम की जगह रहेगी, कहां पर? जगाधरी। और जगाधरी कहां पर है आपके? यमुना नगर में, है ना। कहाँ रहेगी बेटा? यमुना नगर में, ठीक है। तो शुद्ध जगाधरी यमुना नगर से क्या मिला आपका? बारह खड़ी लिखाई वाला अभिलेख, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अगला उसने पूछा है तोशाम अभिलेख कहां से मिला है? तोशाम अभिलेख बेटा नाम ही तोशाम आ गया, तोशाम नाम की जगह तुम जानते हो कहां पड़ेगा?
भिवानी में पड़ेगी, है ना। तो शाम कहाँ पड़ेगा मेरे भाई? तो शाम पड़ेगा आपका भिवानी। तो हम लोग कह सकते हैं तो शाम अभिलेख जो है कहाँ से मिला? भिवानी से मिला। अच्छा, तो शाम के बारे में तुम जानते हो, तो शाम के ना पहाड़ियां बड़ी प्रसिद्ध है ना, तो शाम की पहाड़ियों से जो है अक्सर क्वेश्चन बनते हैं। हाँ बिल्कुल सर, आपको निकलना पड़ेगा, अभी लंबी चलेगी क्लास। चलो भाई ठीक है ना। तो शाम की पहाड़ियों से क्या मिलेगा बेटा? तो शाम अभिलेख कहाँ से मिलेगा? भिवानी से, ठीक है। और यहाँ पर प्राचीन शिव मंदिर भी है, सॉरी प्राचीन विष्णु मंदिर भी है, कहां पर? तो शाम में, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, खरोष्ठी लिपि का अभिलेख कहां से मिला है? अगला क्वेश्चन पूछा उसने खरोष्ठी लिपि से संबंधित, खरोष्ठी लिपि से संबंधित अभिलेख। तो खरोष्ठी लिपि से संबंधित जो अभिलेख है मेरे भाई वो कहां से मिला है? तो हम बता सकते हैं भाई ये मिला है करनाल से। कहां से मिलेगा ये? करनाल से मिलेगा, ठीक है ना। ये जो है खरोष्ठी लिपि से संबंधित अभिलेख जो होगा वो कहां से मिलेगा मेरे भाई? करनाल से मिलेगा, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई, अगला क्वेश्चन है सात स्वरों वाला अभिलेख, ठीक है, और आठ लेखों वाला स्तंभ अभिलेख कहां से मिला है? दोनों बातें देखना। अब सात स्वरों वाला अभिलेख, तो सात स्वरों वाला अभिलेख बेटा ये जो है ना आपको मैंने बताई थी ना, जो संगीतमय ईंट थी, सात स्वर थे, सारे गामा पा दाने सवाले, है ना, वो अभिलेख या ईंट सात स्वर वाला अभिलेख कहां से मिला बेटा? हमने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था, अग्रोहा नाम की जगह कहां पड़ेगी? हिसार में, वहीं से मिला था। अच्छा, उसने पूछा आठ अभिलेखों वाला स्तंभ, आठ अभिलेखों वाला स्तंभ कहां पर है बेटा? आप सब जानते हो ये रहेगा हिसार के अंदर, है ना। और हिसार बस स्टैंड के सामने बेटा एक गुजरी महल नाम की जगह पड़ती है। कौन सी? गुजरी महल, उसी के अंदर है आपका आठ अभिलेख वाला स्तंभ। और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि चार बार लगातार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन, ठीक है। आठ अभिलेखों वाला स्तंभ कहां से मिलेगा? हिसार से। आगे है पशुपति संप्रदाय का संबंधित अभिलेख कहां से मिला है? पशुपति संप्रदाय से संबंधित अभिलेख, पशुपति संप्रदाय से संबंधित अभिलेख कहां से मिला भाई? जहां पर नेपाल का भी जिक्र मिलता है। तो पशुपति संप्रदाय से संबंधित जो अभिलेख है ये कहां से मिलेगा मेरे भाई? ये अभिलेख मिलेगा कहां से? याद रखना सिरसा से, ठीक है। कहां से मिलेगा? सिरसा से, सिरसा से मिलेगा पशुपति संप्रदाय अभिलेख, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन देखो, लाओस देश के राजा देविका ने किसकी प्रशंसा अपने अभिलेख में की है? भाई एक लाओस देश के राजा थे देविका, राजा ने कुरुक्षेत्र की प्रशंसा, कुरुक्षेत्र की प्रशंसा अपने अभिलेख में की है। कुरुक्षेत्र की प्रशंसा क्या की है बेटा? अपने अभिलेख में की है। तो किसकी की थी? कुरुक्षेत्र आंसर हो जाएगा आपका, ठीक है। और की किसने भाई? लाओस के राजा, ठीक है। और लाओस के राजा का नाम क्या है बेटा? देवका। तो लाओस के राजा थे जिनका नाम था देवका, और देवका ने क्या किया भाई के कुरुक्षेत्र की जो प्रशंसा है उसने अपने अभिलेख में की थी, ठीक है ना। ये बात भी तुमको पता होनी चाहिए। कर लोगे इतना? चलो भाई नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हम हुमायूं का अभिलेख कहां से मिला है? हुमायूं का अभिलेख, हुमायूं का अभिलेख तो बेटा ये मिला फतेहाबाद से। हुमायूं का अभिलेख कहां से मिला है भाई? फतेहाबाद से, ठीक है। तो हुमायूं का जो अभिलेख मिलेगा भाई याद रखना वो कहां से मिलेगा? फतेहाबाद से मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, अगला क्या है? लाडनू अभिलेख क्या कहां से मिला? लाडनू अभिलेख। अब लाडनू अभिलेख की जो बात है ना, लाडनू अभिलेख वैसे ये तो है राजस्थान से संबंधित है ना, ये कहां से संबंधित है बेटा? राजस्थान से। लेकिन इसकी खास बात क्या है भाई, इस अभिलेख में, इस अभिलेख में भारत की राजधानी हरियाणा को बताया है। भारत की राजधानी किसको बताया बेटा? भारत की राजधानी हरियाणा को बताया, इसलिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो लाडनू अभिलेख बेटा कहाँ का है? राजस्थान का। और इसके अंदर क्या क्या है? भारत की राजधानी किसको बताया गया है? तो भारत की राजधानी के बारे में इसमें किसको कहा गया है? तो मेरे भाई याद रखना हरियाणा को कहा गया है, ठीक है। अच्छा, उसके बाद में टोपरा अभिलेख, टोपरा अभिलेख के बारे में शायद सभी जानते हो, इसमें कोई बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। टोपरा अभिलेख, तो टोपरा अभिलेख जो है मेरे भाई याद रखना ये कहाँ से मिला है? यमुनानगर से, है ना। टोपरा अभिलेख कहाँ से मिलेगा बेटा आपका? यमुनानगर से मिलेगा। तो टोपरा अभिलेख के बारे में अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो, तो आप लोग बता सकते हो कहाँ से मिलेगा, ठीक है ना, यमुनानगर से मिलेगा। अच्छा, मैंने भगवान विष्णु के बारे में बताया था, दो तीन क्वेश्चन और भी लिख लो उनके बारे में। भगवान विष्णु का प्राचीन मंदिर, तो भगवान विष्णु का प्राचीन मंदिर अगर आपसे पूछा जाए ना तो प्राचीन मंदिर, अच्छा इसको ना नेक्स्ट पेज पे लिखते हैं पूरा। तो भगवान विष्णु का प्राचीन मंदिर, ठीक है ना। तो भगवान विष्णु का अगर प्राचीन मंदिर आपसे पूछा जाए तो प्राचीन मंदिर के बारे में याद रखना मेरे भाई, ये जो प्राचीन मंदिर है वो कहाँ रहेगा? तो शाम की पहाड़ी पर, है ना। तो शाम की पहाड़ी पर। और तो शाम की पहाड़ी कहाँ पर पड़ती है आप सभी को पता है, भिवानी। और भगवान विष्णु का स्थायी निवास कहाँ पर है?
स्थायी निवास। तो भगवान विष्णु का जो स्थायी निवास होगा मेरे भाई कुरुक्षेत्र के अंदर एक तीर्थ स्थान है सनहित तीर्थ, ठीक है, सनहित तीर्थ, यही इनका स्थायी निवास होगा। सनहित तीर्थ क्या हो जाएगा बेटा? भगवान विष्णु का स्थायी निवास हो जाएगा। और ये सनहित तीर्थ कहाँ रहेगा आपका? कुरुक्षेत्र के अंदर पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में देखो भगवान विष्णु की शेष शैया पर लेटे मूर्ति, शेष शैया पर लेटे भगवान विष्णु की मूर्ति, शेष शैया पर लेटे भगवान विष्णु की जो मूर्ति है बेटा वो कहाँ से मिली है? फिजिलपुर सोनीपत से मिली है, ठीक है ना। वो कहाँ से मिली है आपकी? फिजिलपुर सोनीपत से मिली है। तो फिजिलपुर सोनीपत से क्या मिला बेटा, याद रखना, वो मिला है जो भगवान विष्णु की मूर्ति। शेष शैया पर लेटे हुए भगवान विष्णु की मूर्ति कहाँ से मिली है? फिजिलपुर सोनीपत से मिलेगी, है ना। वैसे ठंड बहुत हो चुकी है भाई, है ना, तो रात के टाइम पर ना ठंड वाकई में बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, तो आप सब भी थोड़ा सा अपनी सेहत का ध्यान रखना मेरे भाई, ठीक है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो भाई। अच्छा मैंने बता दिया तुमको ये शेष शैया पर लेटे भगवान विष्णु की मूर्ति, तो उसके बाद में देखना इसने ना दो क्वेश्चन और पूछ रखे हैं भगवान विष्णु से संबंधित। भगवान विष्णु की मूर्ति कहाँ से मिली है? सिंपल पूछा, भगवान विष्णु की मूर्ति कहाँ से मिली है? देखना भगवान विष्णु की मूर्ति बेटा ये मिला झज्जर से, ठीक है ना। ये कहाँ से मिले? झज्जर से। भगवान विष्णु की त्रिविक्रम भगवान विष्णु की मूर्ति, त्रिविक्रम भगवान विष्णु की मूर्ति, तो ये कहाँ से मिली है बेटा? ये मिली है सीवन नाम की जगह रहेगी, कहाँ पर? कैथल के अंदर, है ना, सीवन कैथल से मिली है। त्रिविक्रम भगवान विष्णु की जो मूर्ति है वो कहाँ से मिले? सीवन नाम की जगह कैथल से। अच्छा भगवान विष्णु के वामन अवतार की मूर्तियां कहाँ से मिली है? तो ये भी अगर आपसे पूछ लिया जाए तो तुम लोग बता देना, भगवान विष्णु के वामन अवतार की मूर्तियां, वामन अवतार की मूर्तियां। तो बेटा ये वामन अवतार की मूर्तियां जो ना तोशाम से मिली है, और तोशाम कहाँ पर आपका? भिवानी, ठीक है। तो भगवान विष्णु के वामन अवतार की जो मूर्तियां हैं वो कहाँ से मिले? तोशाम से मिली है, ठीक है। भद्री विक्रम भगवान विष्णु की मूर्ति कहाँ से मिली बेटा? केवल कैथल से मिली है, ठीक है। और भगवान विष्णु की मूर्ति झज्जर हो जाएगा मोहनवाड़ी नाम की जगह से। कौन सी? मोहनवाड़ी, उसके बाद में देखना शेष पर लेटे भगवान विष्णु की मूर्ति फिजिलपुर सोनीपत से हो जाएगा। भगवान विष्णु का स्थायी निवास शनि तीर्थ कुरुक्षेत्र के अंदर सात महानदियों का संगम हुआ करता था बेटा यहाँ पर, क्या सात महानदियों का संगम, ठीक है ना, सात महानदियों का संगम हुआ करता शनि तीर्थ। और भगवान विष्णु का प्राचीन मंदिर कहाँ पर है? तोशाम की पहाड़ियों पर, ठीक है। भिवानी, भिवानी का ना एक मेला बड़ा प्रसिद्ध है जिसके बारे में अक्सर पूछा जाता है। रक्षाबंधन के दिन कौन सा मेला लगता है? बाबा खेड़े वाले का मेला लगता है, ठीक है ना। कौन सा मेला? बाबा खेड़े वाले का जो मेला लगता है रक्षाबंधन के दिन लगता है। तो ये क्वेश्चन तुमसे वो अक्सर पूछ लेता है, ठीक है। तो आज हम लोगों ने क्या पढ़ लिया बेटा, हमने अभिलेख के बारे में जितने क्वेश्चन बने थे आपके प्रीवियस ईयर के वो बता दिए, ठीक है। गणराज्य से संबंधित क्वेश्चन बता दिए, और हमने प्राचीन सभ्यता स्थल वाले जो क्वेश्चन बने थे बेटा उनके बारे में भी जानकारी आपको दे दी है। तो आप लोग इसको बढ़िया तरीके से पढ़ देना। तो आज की क्लास में सिर्फ इतना ही रहेगा भाई, ठीक है। और लास्ट बात बेटा, पर्यावरण से संबंधित आपको ध्यान देना होगा। अगर आपके आसपास कोई भी खाली जगह दिखाई दे जो यूज ना हो तो वहां पर एक पेड़ आप लोग लगा सकते हैं, तो ठीक है। तो पर्यावरण पर भी आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए। आप सब अच्छे बच्चों की तरह जो है उसका थोड़ा सा ध्यान भी रखना है, कहीं ये नहीं कि लगा करके छोड़ दिया उसके बाद में अपने आप नहीं भाई, ठीक है। तो भाई आज के लिए सिर्फ इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की क्लास सही समझ में आई होगी, सब जो है आपको पढ़ने में मजा आया होगा। ये सारे क्वेश्चन जो हम लोगों ने आज किए हैं, आपको शायद कुछ नई बातें भी पता इसमें चली होंगी। तो भाई आज की क्लास सिर्फ में इतना ही हम लोग करेंगे। तो आज की क्लास अगर आपको अच्छी लगी है तो बेटा कमेंट करके जरूर बताना कि कैसी लगी है क्लास, इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना, और अपने सभी दोस्तों के साथ अपने ग्रुप में बेटा इस वीडियो को जो है आप लोग शेयर करना, और जो जो बच्चे इस चैनल पर नए हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। तो धन्यवाद, thank you, all the very best, जय हिंद, जय भारत।